प्रधान मंत्री के उद्गाटन करते ही स्टैचू आफ यूनिटी यानि सरदार वल्लब भाई पतेल की ये मुर्ती दुनिया की सबसे बड़ी मुर्ती बन गई है जो अमेरिका के स्टैचू आफ लिबर्टी की दो गुनी है वहीं आपको जानकर हैरानी होगी कि 44 महीनों की मेहनत और लगभग 3,000 करोड रुपे में बन कर तैयार हुई ये मुर्ती कुछ दिन तक ही दुनिया की सबसे बड़ी मुर्ती कहलाएगी आये जानते हैं ऐसा क्यों? गुझरात में बने स्टैचू आफ युणिटी से भी बड़ा छत्रपती शिवाजी का स्टैचू मुंबई में अरब सागर में बनाया जाएगा जो दुनिया का सबसे बड़ा स्टैचू कहलाएगा रिपोर्ट के अनुसार अनुमान लगाया जा रहा है कि शिवा जी के विशाल स्टैचू बनाने में 3 साल लग सकते हैं यानि इस स्टैचू के बनने का काम 2021 तक पूरा हो जाएगा आपको बता दें स्टैचू अफ यूनिटी की उचाई जहां 182 मीटर है वहीं शिवा जी के स्टैचू की उचाई 212 मीटर होगी जो सरदार की विशाल मूर्ती से 30 मीटर ज्यादा है शिवा जी के इस स्टैचू को शिव स्मारक नाम दिया जाएगा आपको बता दें कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने 24 दिसंबर 2016 को मुंबई में अरप सागर में बनने वाले शिवा जी स्मारक की नीव रखी थी आपको ये भी बता दें कि जैसे सरदार पटेल की मूर्ती को परियतक स्थल बनाया जा रहा है वैसे ही शिवा जी स्मारक को भी परियतकों के लिए ही बनाया जाएगा जैसे ही ये मूर्ती तयार हो जाएगी परियतक यहां चार स्थानों से पहुँच सकेंगे जिसमें गेटवे ओफ इंडिया, नरिमन पॉइंट, कुलाबा रीडियो क्लब और सागर संगम का नाम शामिल है एक रिपोर्ट के अनुसार शिवा जी की इस मूर्ती को बनाने में 3600 करोड रुपे का खर्चाएगा सबसे दिल्चस्प बात ये है कि शिवा जी की एतिहासिक मूर्ती का डिजाइन पद्मभूशन पुरसकार से समानित मूर्तिकार राम सुतार ने किया है राम सुतार ने ही सरदार पटेल की मूर्ती का भी डिजाइन तयार किया था वहीं दूसरी तरफ L&T को ही ये मूर्ती बनाने का ठेका दिया गया है आपको बता दें कि सरदार पटेल की प्रतिमा बनाने का ठेका भी इसी कमपनी को दिया गया था आपको हमारी ये खबर कैसी लगी कमेंट के जरीए हमें जरूर बताएं और हमें सब्सक्राइब भी करें